हाई मैं हूँ RJ अनिमेश आपने सुना होगा making new India तो क्या वाकर ये new India बनाना एक rocket science है science के sector में new India कैसे बनेगा इसको लेकर government of India ने 9 mission decide किये हैं वो कौन से हैं मैं आपको थोड़ा सा brief करता हूँ पहला है natural language translation जिसमें main motto है कि science सभी तक पहुँच पाई उस जरीए से पहुँच पहा है, जिस जरीए से वो science को समझ सकते हैं, तो इस पे काम होगा, दूसरा है quantum frontier, जो quantum mechanics है, वो जिन्दगी में कैसे सहुलियत ला सकता है, इसके बारे में उसमें विचार किया जाएगा, तीसरा हम सब की जिन्दगी का हिस्सा already बन चुका है, artificial intelligence, चाह बायो डायवर्सिटी की ना immense possibility है इंडिया में, लेकिन उतनी explore हुई नहीं है, तो लेट सोब की इसके बाद यह explore होंगी, अगला जो mission है, mission number 5, वो है electric vehicles, देखें मारुती already अपने diesel vehicles बंद कर रही है, रेनो ने भी उन्हें कम करना शुरू किया है, and by 2022 आपको शायद diesel vehicles नए स अगला जो छटवा mission है, वो है biology and human health, human health बड़ा challenge है, हमारे पास कुछ नई बिमारियां अक्सर सामने आती हैं, कुछ तो पुरानी आती हैं हम अभी तक समझ नहीं पाते हैं, जैसे बिहार का वो चमकी बुखार, वो क्या reason है, कैसे cure होगा, अभी तक challenge है, तो इस challenge से निपट में, कच्रा भरके हैं, और उसमें possibility भी भरके है, अगर ये successful हुआ, तो बहुत कुछ किया जा सकता है, अगला जो mission है ना, mission number 8, उसके बारे में मेरा ये कहना है, कि हम outer space को explore करने के लिए बहुत खर्च करते हैं, बहुत excited रहते हैं, मंगल पे जाते हैं, चान पे जाते हैं, ल लायक बना ले, तो जमीन की problem ही खतम हो जाएगे, अगला जो mission है, उसका नाम है अगनी, जिसमें इंडिया के new इंडिया के innovations को आगे बढ़ाया जाएगा, accelerating growth of new India's innovation, ये अगनी है, और इस अगनी की जो तेज है, इसकी जो जुआला है, उससे बहुत सारी खुशें आएंगे तो ये 9 mission है, जो science के sector में new India की making करेंगे, इसमें कितना potential आपको लगता है, suggest कीजिएगा, चलो आज कुछ, अच्छा सुनते हैं